तो हेलो दोस्तों वेलकम टू फायराइस गेमिंग यूटूब चैनल एंड गाइस आज किस वीडियो में हम देने वाले सोलो रैंग की टिप्स और ट्रिक्स ना कि रैंग पुछ की टिप्स और रैंग पुछ इस बार हम नहीं करने वाले गाइस और गाइस अगर आप इस वीडियो को देखने के बाद तो गाइस अगर आप रैंक उस भी करना चाहते हो तो भी वीडियो को एंड तक देखना और गाइस आप अपने केडी को इंप्रूफ करना चाहते है अपने गेमप्ले को इंप्रूफ करना चाहते तो भी वीडियो को एंड तक देखना विकोज वाइदे देखने को मिलेंगे एंड टिप नंबर 5 में मैंने आपको बता है एंड सरकल का फाइट आपको कैसे लेना है यहाँ पर ज्यादतर ऐसा होता है कि आप लोग एंड सरकल में मारे जाते हो यार आपको चारो तरफ से घेर के मार दिया जाता हूं भी सोलु मैच में तो यहाँ पर हमारा टिप नंबर 1 है लेंडिंग अप गाइज आप लोगों को लेंडिंग कैसे करना है तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा आचुका है परिगेटरी मैप अब आप लोग पहले क्या गरते थे कि बिल्कुल मर मर के सर्वाइब करते थे हम भी करते थे आप भ बहुत ही अच्छी खासी लूट मिल सके एंड गाइज वहाँ पर बंदे मतलब आए लेकिन ज्यादा ना है तो यहाँ पर देख सकते हो बंदे भाई साब 8-10 बंदे जा रहे तो मैंने अपना डायरेक्शन चेंज कर लिया ठीक है मैं जा रहा हूँ इस साइड अब गाइज जल्दी से ये गन कौन सा ये है इस कार एंड गाइज हमारा फर्स्ट टार्गेट है वो बंदा जल्दी से किसी भी तरह उस बंदे को खतम करना है चाहे हमको कोई सी भी गन क्यूं ना मिले चाहे हमको ब्येस मिले या फिर कार 98 हमको सबसे पहले उस बंदे को खतम करना है तो क्योंकि आपको उसका location का पता नहीं होगा आपने उसको छोड़ दिया वो आराम से loot कर रहा आप भी loot कर रहे हो ठीक है और अगर आप उसको नहीं मार सकते हैं वो किसी घर वर में उतरा है तो guys आपको क्या करना है आपको उसका location देखते रहे हैं कि वो बंदा किदर किदर जा आपको मतलब जानना होगा कि वो बंदा कहां का है अचानक से वो जैसे आपको आके ना मार पाए तो guys यह होता है लेंडिंग का बेस्ट तरीका तो guys यहाँ पे एक और क्लिप में दिखा तो guys मैं यहाँ पे फिर से उतरा हूँ इसकी लोज में and guys देखो अब हमारे साथ होता क्या है यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ एक बंदा आया जो कि मेरे को ऊपर पीछे इस केनर में देख गया तो guys अब मैं क्या करूँगा मेरे को कोई सी भी एक गन मिल जाए और मैं उस बंदे को पहले मारूंगा because वो बंदा मेरे को पीछे से आके कभी भी मार सकता है guys तो मैंने यहाँ पे अच्छे से लूट वूट कर ली मतलब लूट वूट किया कि एक गन लिया हमने और वो बंदा देखो वहाँ से जा रहा है तो अब guys मैं यही पे बैटूंगा मेरे को पता है आसपास और कोई भी बंदा नहीं है सिर्फ वही बंदा है तो मैं यहाँ पे में अच्छे से समझ पारे हैं जो मैं आपको एक्स्प्लेन करना चाहता है अच्छे से समझ रहे होगे मेरे को पता है अप लोक समझदारो अब guys चलसे हमारे next tip की और लेकिन guys उससे पहले आप को कुछ दिखा देता हूँ यहाँ पे clip number one में देखो क्या होता है मैं यहाँ पे खड़ा हूँ and उपर है enemy मेरे को पता चलिया grenade लिया मैंने और जैसे ही grenade वारा enemy हो गया खतम clip number two की और चलते हैं guys हमारा clip number two आप देख सकते हो तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ मेरे पास चार लेंटमाइन है मैंने यहाँ पे एक लेंटमाइनफे लगा एंड जो देखो होता क्या है ठीक है मैं यहाँ पे बिल्कुली safe हो गया, अगर कोई बंदा आता है तो मेरे को पता चल जाएगा, अब guys देखो होता क्या है, एक बंदा नीचे से आरा है, and, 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 वो बंदा बहुत ही ज़्यादा landmine से ही, landmine से ही बहुत ही ज़्यादा damage पड़ ज़्यादा, उसको and वो य आइन आप भूल जाताओा बट इसका यूज्ड को मतलब क्या ही बोलुँ हो छोटा चोटा छोटा टिप उन्ट को चोटी छोटी का यूज आपको ऑल्वेस करना ही है चली चलते है हमारे टिप नंबर थी में जाने से पहले मैं आपको बता दू गाइस टिप नंबर थी के अंदर ही हम पाच्छे टिप्स दे दे थे एंड गाइस आपको क्लिप वाइस समझाऊंगा यानि कि एक क्लिप दिखाऊंगा एंड उस टिप को मैं आपको एक्स्प्लेइन करूंगा ठीक है गाइस तो आप देख सकते हो यहाँ पे हमारा टिप नंबर थी का क्लिप नंबर वन में क्या हो रहा है गाइस सिंपली यहाँ पे मैं आया हूँ ड्रॉप लूटने और मेरे पास आ चुका है बंदा और मेरे को पता किया मेरे को पता वो मेरे पीछे आ रहा है सिल्किली उसको मैंने मार दिया एड्चों के साथ तो गईस इसलिए कभी भी एनेमी का पीछा मत करना एनेमी के ओपोजिट डिरेक्शन से जाना यही मैं आपको इस क्लिप में समझाना चाहता हूँ ठीक है अब गईस नेक्स्ट क पेकता लेडवाइन फेकता तो वो दिक्कत वाली बात हो सकती थी और वहां पर एनेमी भी उठके हमको मार सकता ठीक है तो यह बस छोटी सी क्लिप थी गाइस इससे मतलब मेरे को पता यह ट्रिक आप लोगों को बहुत लोगों को पता है इसको नहीं पता उसको बताना था और चलते हैं हमारे next clip की और guys next clip आप देख सकते हो guys देख उस तामनी की और है बंदा and guys मैंने दिया बंदे को damage मैंने ग्लुवल लगा and भाई साब अब देखो क्या होता है बंदे ने मेरे को एक health का छोड़ा अब guys देखो क्या किया बंदे ने बंदे ने किया गन को reload और मेर अब ही reload आगया आप देख सकते हो मेरे गन में भी reload आ चुका है बट मैंने यहां पर reload नहीं किया मैंने यहां पर गन को change करके मार दिया and लेकिन बंदा जो था उसने गन को reload करना सोचा ठीक है अगर वो बंदा गन को reload ना करके उसके पस अगर USP भी होता USP या फिर G18 से भी गन से मेरे को मार देता एक गोली मैं खतम हो जाता बट वो बंदा रिलोड करने गया तो इसी छोटी छोटी चीजों से ना आप एक प्रो बंते हो और सामने वाला बंदा नूब बनता है ठीक है तो गईज अब चलते हमारे next clip की और यहां से मैं आया हूँ और उपर में एक बंदा है मेरे को पता है ठीक है अब मैं जा रहो सामने की और पता नहीं मेरे को वो बंदा है कहां पे और भाई साब अचानक से साइट से डैमेज दे दिया और मैं यहां पे इन्हेलर करते करते नीचे खूद गया अब गैस देखो होता क्या है उपर से बंदा मेरे को देख उसके उल्टे साइड से जाओ वरना तो यार आपको अगर बंदे ने आपको देखके रखा है तो अगर आप जंप करोगे तो आपको जंप करती करती यी बंदा खतम कर देगा यानि कि मैंने उसको देखके रखा था कि वो वहीं पर है उसने जंप किया और मैंने उसको मार दिया तो ये गलती है गाईज कभी भी ऐसे ये जंप मत कर दो यार क्या मतलब पागल पंती थोड़ी नहीं ये बंदे को देखो यार क्या भायंकर वाला जंप मारा यार इसको क्य थो इन गलती यह पर zg franch जो आप लोग समझों को आप लोग नमबर 4 अर हमारा टिप नमबर 4 है जो न अब गैस जोन तो आपको पता ही जोन किसको बलते है वही जोन जो कि यार हमको जीने नहीं देता यार वही जोन जो हमारा हेल्थ काट लेता है तो गैस बहुत बार ऐसा दिक्कत होता है कि आप लोग जोन के अंदर फस जाते हो एंड जोन से आप बाहर नहीं आ पाते हो तो इस यहां पर पहला जो टीप है जोन से बाहर आने का वो है गाईस आपको ओल्वेज गाड़ी का यूज करना यानि की गाड़ी अपने आसपास ही रखना अगर आप सोलू में मतलब आप हलका सा रैंक पुस करके खेल रहों आपको यानि की हैरोई कि आप डायमेंड फोर ये सब ज लिज़ा आप साइड पास में गाड़ी रखना एंट है सबस्केंड गया घ्लोगा नहीं और भाई साब क्या ही बोले अब उस साइड से एक बंद आ गया थर्ड पार्टी करने उस बंदे ने इसको भी एमेट टूबी से मार दिया तो मैंने यहां पर दो ग्लुवल लगाया ताकि वह एमेट टूबी से मेरे को ना मार पाई ठीक है अब देखो होता क्या हो आरा मेरे परस करने जोन भी आ रहा है तो यार मैंने होता है गाड़ी को आप यूज करके जोन में बहुत ही जल्दी से जा सकता है यार मैं बंदे के मूँ से आया हूँ तो इसलिए गाड़ी का यूज क्या ही बोले अब गाड़ी तिया गरेना ने जितने भी चीजे दिये अना प्री फायर के अंदर हर एक चीज बहुत ही काम बट उसको यूज करने आना चाहिए ठीक है उस चीज को आपको अच्छे से यूज करना होगा बिल्कुल काम में लगाना होगा गाइस नेक्स्ट जो टीप है जोन के अंदर जाने का और मतलब इस टीप को आपको फोलो करना ही है ठीक है तो गाइस यहाँ पे देख सकते हो क्य जोन चला गया और भाई जोन क्या ही भैंकर वाला डैमेस दे रहा है 5-6-6-7 का डैमेस दे रहा भाई यहां तो भैंकर वाला कांड हो गया तो गाइस यहाँ पे मेरा क्या कामाया इन्हेलर और गाइस मेरे यहाँ पे 10 इन्हेलर थे और अगर मेडिकिट देखो तो बीच में भी inhaler करके अपने health को full कर सकते हो देखो इस zone से निकलना बिना inhaler के लिखित में ले लो guys मुस्किल था इतना जादा damage पड़ा इसके अंदर इतना जादा damage पड़ा ना क्या ही बोल सकते हैं तो guys बहुत ही जादा मुस्किल था inhaler के बिना इस zone में survive कर पाना but guys inhaler था मेरे पास 10 तो मैं बहुत ही आसानी से आगया guys तो always medikit से जादा inhaler को उठाओ अपने बेग के अंदर inhaler भर दो ठीक है guys तो यह था हमारा tip number 4 and guys tip number 5 तो आपको पताई यह क्या होने वाला है end circle fight यानि कि guys आपने 5-6 kill कर दिये है and आपको end circle में अब आपको बुईया चाहिए तो guys बुईया के लिए आपको क्या करना पड़ेगा end circle में आपको आगे से पीछे से बंदे मार देते तो उसके लिए आपको कैसे बुईया करना है guys end circle का fight में बहुत बंदो का problem होता है I think से अभी तक अगर आप वीडियो को देख रहे हो तो guys जितने भी टिप्स मैंने बता है सारे टिप्स में से आपको सारे टिप्स बहुत ही अच्छे लगे होंगे तो guys please इस वीडियो को एक लाइक कर दे ना इस वीडियो का like game हम रखते 40,000 likes का 40,000 likes जल्दी से complete कर दो and guys जल्दी से चैनल को subscribe कर दो यार दिन भर मैंने ये rank solo खेला ठीके guys दिन भर मैंने rank solo खेला और जितने भी tips and tricks वाले clips है आपके सामने रख दिये ताकि आपका gameplay इंप्रूब हो सके तो guys चैनल को subscribe करना बनता है चोटी से request है guys आपके भाई की इतने मैंने से video बनाया है 10-12 गंटे मैंने के बाद एक video बनाया है बस guys आपको एक click में आपका subscribe हो जाएगा तो please guys नीचे का जो red color का button है subscribe का उस button को press करके उसके बगल वाले notification bell को press करके बस इतना छोटा सा काम आपको करना है अब चलते हमारे tip number 5 जो की most important tips in the video है तो guys वो है end zone का fight तो guys उसमें आपको क्या करना है सबसे पहले मैं आपको clip दिखा देता हूँ ठीक है यहाँ पर हो क्या रहा है देखो इस side में एक बंदे को मारा और guys यह solo match नहीं है मतलब patience रखके fight लेना सामने दो बंदे हैं मैं हूँ अकेला बट उन दोनु बंदो को मैं मार दूँगा समझ रहे हूँ guys तो सबसे पहले तो हम यहाँ पर अपना step number 1 ट्राइ करेंगे जो की होता है grenade मतलब यार guys ग्रेनेट से पहले मारने की कोसिस करो फिर gun का यूज करो grenade से मारने की हम कोसिस करेंगे and guys अब देखो होता क्या है चार grenade है मैं पहले cook करके मतलब पहले ऐसी फेकूँगा फिर मैं cook करके फेकूँगा तो guys होता क्या देखो cook करके मैंने grenade फेका बंदा एक knock हो गया अब मैं सीधे उनके उपर रस मारूँगा because अब एक ही बंदा है तो guys मैंने उनके उपर रस मारा and बंदा जो उनके लिए आ रहा था मैंने कर दिया बंदे को खतम तो guys इसी लिए grenade का यूज करो and circle में भी win कर पाओगे and guys मेरे को पता आप लोग बोल रहोगे ये तो वो वाला fight नहीं है कि आगे पीछे चारो तरप से बंदे मारेंगे तो guys आपको ऐसे जगा पे जाना ही नहीं है जहां पे आपको आगे और पीछे दोनों साइड से पढ़ सके यानि कि guys आपको लग रहा है circle end होने वाला and 3-4-5 बंदे अभी पी alive है तो आपको always zone के end में रहना है बिल्कुल side में रहना है and जब सामने वाले बंदे fight करे तब आपको वहाँ पे फाइदा उठाना है जी हां guys आपके तो यहाँ पे 5-6 kill पहले से ही हो चुके है अब अगर सामने बंदे fight करते तब आप यहाँ पे फाइदा उठा सकते हो बिना फालतु का बीच में मत चले जाना आपने एक बंदे को मार भी दिया ना तो भी आपको आगे और पीछे से सारे बंदे मिलके मार देंगे because solo match है and 4-5 बंदे अगर जिंदा रहे last circle में तो समझे रहो क्या ही भयंकर वाला fight होगा इसलिए guys always side में रहे के फाइदा उठाना सीको easily match को बुया करोगे and जितने tips दिये ना मैंने छोटा सा छोटा एक mistake आपको बुया करने से रोख सकता है वीडियो को फिर से देखो अगर आपने थोड़ा सा भी कुछ भी miss किया है वीडियो को फिर से देखो and अक्छे से समझो and guys please, please, please इतना मैनत से मैंने वीडियो बना है मैं like के लिए नहीं बोल रहा है इतना मैनत से मैंने वीडियो बना है वीडियो का एक भी tips को आप फोलो ना करो ऐसा ना हो सकता मतलब हर एक टिप को आपको जरूर से फोलो करना है तभी जो मैरा मैनत है वो काम में आएगा ठीक है मैंने इतना मैनत करके वीडियो बना है आप लोग अगर इस टिप को फोलो ही नहीं करोगे वीडियो को देख के चले जाओगे ना आपका गेमप्ले इंप्रूव होगा और ना मेरा टिप सेंट रिक काम आएगा तो गाइस प्लीज जितने भी टिप्स मैंने दिये हैं अच्छे से फोलो करो उनको आपका गेमप्ले 101 परसेंट इंप्रूव होगा एंड थोड़ी सी प् ग्रेंड मास्टर ठीक है आप गय्जव में आपको र्याली टी बताता हो ग्रेंड का वैसले व्यससे मैं इसके ऊपर ये पूरा वीडियो बना दिया है मैं इस वीडियो माने आपको खालोलों में अए ये की पूजा करते थे बट अब ऐसा नहीं है गाइस दो तीन दिन में आराम से हैरोइक वेरोग जाओ और डायमंड फोर हैरोइक यह रैंक बिलकुली ओपी वाला रैंक है इस रैंक में आपको बिलकुली लेजेंडरी बंदे मिलते हैं ग्रेड मास्टर जाओगे ना तो मतलब अ यह रहने दो यार चलो अब हम मिलते हैं किसी और विडियो वे किसी नए टॉपिक के साथ तब तक के लिए बाई दोस्तों झाल झाल